स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो स्पेशली क्लास टेंथ वालों के लिए है। आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का V V I subjective question करने वाले हैं। हालांकि इसके पहले वाले वीडियो में भी मैं आप लोगों को ढेर सारे V V I subjective question complete करा चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने इसका पहला वाला वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। टेंथ क्लास के नॉन हिंदी का भी V V I subjective question कराया गया है, तो मेक श्योर कि आप लोग इसका पहला वाला वीडियो देख लिए हो। आज के इस वीडियो में जितना भी V V I subjective question करने वाले हैं, ध्यान रहे कि आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और आप लोग को तो पता ही होगा कि जितना भी V V I question Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म से कराए जाते हैं ना, उन्हीं क्वेश्चन में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि डायरेक्ट हूबहू क्वेश्चन लड़ते हैं। तो ये चीज़ अपने माइंड में फिट कर लीजिएगा, ये चीज़, ये बात को ध्यान में रखते हुए आप लोग सारा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कीजिएगा। हर एक क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोग को पढ़कर बताऊंगी और उसको आप लोग को समझते चलना है। हो सके तो आप लोग अपने कॉपी में हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखते चलिएगा, और नहीं तो कुछ दिनों के बाद जो है ना हमारे द्वारा तैयार किया गया क्वेश्चन आंसर कराया जाएगा, तो आप चाहे तो उसको भी लिख सकते हैं। मतलब जितना भी क्वेश्चन कराया जा रहा है, एक भी क्वेश्चन आप लोग को मिस नहीं करना है, क्योंकि यही है वक्त। और लगा दीजिए अपना पूरा दम और हो जाइए पढ़ने में मगन। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मैं कहूँगी कि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो स्टार्टिंग में ही फटाफट शेयर कर दें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो दबा कर शेयर करना है वीडियो को, ताकि सभी लोगों तक ये वीडियो पहुँचे और सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। ठीक है, so now without any further delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चंस यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं और सबसे पहला सवाल आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर है कि हम्द, मुनक़बत और कसीदे में क्या फ़र्क है। जवाब में देखिए, ऑलरेडी आप लोगों का चैप्टर तो पढ़ाया जा चुका है और ये हर एक चीज़ आप लोग जानते होंगे। हम्द, मुनक़बत, कसीदा किसे कहते हैं, ये फर्स्ट चैप्टर में ही आप लोगों को पढ़ाया गया है, बताया गया है। तो अगर आप लोगों ने हर एक वीडियो को नहीं देखा है, हर एक चैप्टर कंप्लीट नहीं किया है, तो मेक श्योर कि आप लोग हर एक चैप्टर को कंप्लीट कर लिए हों, ताकि हर एक क्वेश्चन का आंसर जो कि मैं आप लोगों को पढ़कर बताने वाली हूँ ये समझ में आए अच्छे तरीके से। तो देखिए एक बार यहाँ पर क्या लिखा गया है इसको भी देख लेते हैं। वैसे तो आप लोगों को पता होगा हम्द यानी कि अल्लाह ताला की तारीफ़ करना, ठीक है। देखिए लिखा गया है यहाँ पर जवाब में कि हम्द में खुदा की सिफ़ात का बयान होता है, जबकि मुनक़बत में बुज़ुर्गान दीन और खलफ़ाए राशिदीन की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, और कसीदे में बादशाह रईस और अमीर व उमरा की मदह की जाती है। यानी कि हम्द भी कविता की तरह लिखी जाती है, मनक़बत भी और कसीदे भी, ये सभी जो है ना नज़्म यानी कि कविता की तरह ही लिखे जाते हैं। बस फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि हम्द में अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, यानी कि जिस नज़्म में अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान हो उसे हम लोग कहते हैं हम्द, और मनक़बत उस नज़्म को कहते हैं जिसमें बुज़ुर्गान दीन या फिर औलिया अल्लाह यानी कि अल्लाह के औलिया की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की गई हो तो उसको कहते हैं हम लोग मनक़बत। और कसीदा कोई बड़ा आदमी है, बादशाह है, शहंशाह है, ठीक है, राजा है मतलब कोई, या फिर कोई प्रधानमंत्री, चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री, कोई भी बड़े आदमी की तारीफ़ करना वो क्या कहलाता है? कसीदा कहलाता है, नज़्म यानी कि शेर व शायरी के अंदाज़ में। तो ये हो गया हमद मनकबत और कसीदे में फ़र्क। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हमद और नात में बुनियादी फ़र्क क्या है। अब यहाँ पर हमद और नात इन दोनों में फ़र्क बताना है। तो देखिए जवाब लिखा गया है कि हमद में खुदा की सिफ़ात का बयान होता है, जबकि नात में खुदा के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। दोनों में बस यही बुनियादी फ़र्क है और कोई फ़र्क नहीं है। यानी कि हमद और नात दोनों नज़्म कविता की तरह ही लिखी जाती है, बस जिस नज़्म में, जिस कविता में अल्लाह ताला की तारीफ़ हो उसे हमद कहते हैं, और जिस नज़्म में, जिस कविता में अल्लाह ताला के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ हो उसे हम लोग कहते हैं नात। बस इतना ही फ़र्क है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जगन्नाथ आज़ाद के मुख्तसर हालात पांच जुमलों में लिखिए। यानी कि जगन्नाथ आज़ाद के बारे में, उनकी हालात और ज़िंदगी के बारे में पांच सेंटेंस में लिखना है। तो देखिए जवाब में लिख दिया गया है कि जगन्नाथ आज़ाद उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी में पैदा हुए, उनकी जाय पैदाइश मियाँ नावली है। और जगन्नाथ आज़ाद कई मुलाजमतें किए, यानी कि बहुत ज़्यादा नौकरियाँ किए थे। आखिर में जम्मू यूनिवर्सिटी के सदर शोबे उर्दू हुए और उनका इंतकाल दो हज़ार चार ईस्वी में हुआ। ठीक है, हो गया आंसर, बस पांच सेंटेंस में ही तो लिखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मसनवी निगार ने शाम का नक्शा किस तरह पेश किया है? तो मसनवी निगार शाम का नक्शा जिस तरह पेश किए हैं, जैसे कि बारिश होती है उसके बाद से मतलब शाम का जो नक्शा है ना वो बहुत ही खूबसूरत होता है और वो छत पर जाते हैं देखने के लिए। तो देखिए जवाब में वही लिखा गया है कि शायर ने शाम का नक्शा यूँ बयान किया है कि आसमान पर बादल छाए थे, बारिश हुई और जब आसमान साफ़ हुआ तो कौस व कज़ा की कौस व कज़ा ने आसमान पर अपना रंग बिखेर दिया। शाम की ठंडी हवा चल रही थी, छत पर लड़की के गेसू हवा से बार बार जो है ना उसके रुख पर आ रहे थे। ठीक है, यानी कि तेज़ हवाएं चल रही थी और जो छत पर लड़कियां थीं वो जो नज़ारा ले रही थी शाम के मौसम का, तो इस वजह से जो तेज़ हवाएं चल रही थी तो उनके जो बाल हैं ना बार बार उनके चेहरे पर आ रहे थे। बहुत ही खूबसूरत और सुहाना जो है ना नज़ारा, नक्शा दिखाया गया है शाम का। तो वही चीज़ यहाँ पर जवाब अपने जवाब अपने ज़बान में आप लोग को लिख देना है। हालांकि यहाँ पर तो आंसर लिखा गया है, आप लोग चाहें तो इस तरह से भी लिख सकते हैं, नहीं तो आप अपने हिसाब से सिंपल और आसान लफ्ज़ का यूज़ करके भी लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बकावली के किरदार पर पांच जुमले लिखिए। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि बकावली एक परीज़ाद है, यानी कि वो एक परी है, इंतहाई खूबसूरत, यानी कि बहुत ही खूबसूरत है वो। उसे ताजुल मुल्क के नाम से शहज़ादे से मोहब्बत हो जाती है, यानी कि उसे एक शहज़ादे से मोहब्बत हो जाती है जिसका नाम रहता है ताजुल मुल्क। अचानक वो गायब हो जाता है। बकावली उसे तलाश करने के लिए निकलती है। बकावली अपने महबूब की तलाश में जंगल जंगल बियाबान में भटकती हुई ज़ैनुल मुल्क की मुमलकत में पहुंचती है। उसका शहज़ादा यहीं कैद है। वह ज़ैनुल मुल्क की मुमलकत में वज़ीर मुकर्रर होती है और शहज़ादे को पा लेती है। यानी कि ज़ैन, उसे पता चलता है कि ज़ैनुल मुलूक में उसकी, उसका जो महबूब है वो है, तो वो चली जाती है ज़ैनुल मुलूक के ममलकत में, यानी कि उसके शहर में चली जाती है और वहाँ पर जाकर जो है ना रहना स्टार्ट कर देती है और वहीं से जो है ना अपने ये आशिक यानी कि अपने उनका, उसका जो महबूब रहता है ताजुल मुल्क, उसकी तलाश में निकलती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल है कि मसफ़ी के शेरी तख्लीक़ात को लिखिए। तो देखिए जवाब में लिख दिया गया है कि मसफ़ी ने उर्दू के अलावा फ़ारसी में भी शायरी की, इसलिए उनकी शेरी तख्लीक़ात दोनों ज़ुबान में हैं। उर्दू और फ़ारसी दोनों मिलाकर आठ दीवान उनकी यादगार हैं। मसफ़ी की मसनवियाँ दर्ज ज़ैल है, यानी कि निम्नलिखित हैं। तो बहरुल मोहब्बत, सर्दी, तफ़ुल हजाम, अजवाइन, गरीब खाना, मसफ़ी, मोदी खाना और खटमल नामा वगैरह, ये जो है ना मसफ़ी की शेरी तख्लीक़ात है, यानी कि इनका ख़ुद का क्रिएशन है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि अरबी गज़ल अरबी के किस सिनफ़ से माखूज़ है? तो देखिए गज़ल अरबी कसीदे के तशबीब से माखूज़ है, यानी कि अरबी गज़ल अरबी के सिनफ़ कसीदे के तशबीब से माखूज़ है, यानी कि कसीदे के तशबीब से गज़ल निकली है। मतलब आप यूँ कह सकते हैं कसीदे का जो स्टार्टिंग वाला हिस्सा होता है ना, फर्स्ट वाला हिस्सा, उसी को तशबीब कहा जाता है। ठीक है, और तशबीब से ही गज़ल जो है ना ये निकली और गज़ल का विकास आप यूँ कह सकते हैं, गज़ल का आगाज़ व इर्तिक़ा हुआ। ठीक है, तो तशबीब का ताल्लुक़ शबाब यानी जवानी के जज्बात से है और जवानी के जज्बात में हुस्न इश्क की कैफ़ियत शामिल होती है, यानी कि इसमें ज़्यादातर हुस्न इश्क की बातें होती हैं। इसी वजह से तशबीब कसीदे का जो तशबीब वाला हिस्सा है वो आगे चलकर गज़ल का रूप ले लिया और धीरे धीरे गज़ल जो है ना ये फ़ेमस हो गया, क्योंकि इसमें ज़्यादातर औरतों की बातें होती हैं, इसमें हुस्न व इश्क की बातें होती हैं, इसी वजह से। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हसन नईम की गज़लों का आम रंग क्या है? तो हसन नईम की गज़लों में यूँ तो जदीदियत का रंग नुमाया है, यानी कि मॉडर्न ज़माने का रंग नुमाया है, लेकिन उनमें एहतजाबी रंग भी शामिल है। उन उसके बावजूद उनकी गज़लों में क्लासिकी रंग भी पाया जाता है। मसलन हुस्न इश्क की कैफ़ियत उनकी गज़लों में बदर्जा ताम मौजूद है। इस तरह हम कह सकते हैं कि हसन नईम की गज़लों में कदीम व जदीद रंग का हसीन इम्तिजाज़ पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि परवीन शाकिर की शायरी पर पांच जुमले लिखिए। तो देखिए जवाब में लिख दिया गया है कि परवीन शाकिर के यहाँ आविर्द नहीं है, बल्कि उनके यहाँ एहसासात ही एहसासात हैं और यह एहसासात औरत औरतों के मखसूस हालात पर मुबना है। उनका निस्वानी लहजा नरम होने के बावजूद बेहद इनकलाबी मालूम होता है। परवीन शाकिर की शेरी शायरी एक जज्बाती और बेबाक लड़की के एहसास और जज्बात की आईनादारी करती है, यानी कि अक्सर परवीन शाकिर की शेर व शायरी में औरतों के जज्बात और फीलिंग्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, और उनकी शेर व शायरी ज़्यादातर औरतों के जज्बात पर ही बेस्ड हुआ करती थी। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है कि नज़्म हम नौजवां हैं का खुलासा पेश कीजिए, यानी कि जो कविता है हम नौजवां हैं इसमें क्या बताया गया है इसी का खुलासा करना है। तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि परवेज़ शादी की नज़्म हम नौजवां हैं तकनीक के लिहाज से एक जदीद नज़्म है, यानी कि मॉडर्न पोएम है। नज़्म में शायर ने मौजूदा अहद के नौजवानों के जज्बात की तर्जुमानी की है, यानी कि अभी के ज़माने के जो नौजवान हैं उनके जज्बात की तर्जुमानी की है, उनके जज्बात को ज़ाहिर किया है इस नज़्म के ज़रिए। जवानी के ज़माने में नौजवानों के दिलों में क्या क्या जज्बात उभरते हैं और वह मुआशरे से क्या चाहते हैं, उन्हीं कैफ़ियत को शायर ने बड़े सलीके के साथ नज़्म में सिमोया है। जिस तरह बच्चे अपने पसंदीदा चीज़ों को पाने के लिए ज़िद करते हैं, ठीक उसी तरह जवानी के जोश और जज्बात में इंसान इस कदर बहकने लगता है कि हर पसंदीदा चीज़ को हर हाल में हासिल करने की कोशिश करता है। मज़कूरा नज़्म को परवेज़ शादी ने कलकत्ता में नौजवानों के एक अजलास में पढ़ा था, जिसमें नौजवानों की तादाद बहुत ज़्यादा थी। इसी कसरत को देखकर शायर ने इस नज़्म में नौजवानों के जज्बात की भरपूर तर्जुमानी की है। ये हो गया, यानी कि इससे पता चला है कि इस नज़्म में जो है ना नौजवानों के बारे में बताया गया है कि नौजवान की फीलिंग्स, जज्बात, वो जो जो कुछ भी पाना चाहते हैं, वो जो जब नौजवान होते हैं तो वो लड़कपन होता है, ठीक है, वो जवानी में जो है ना कोई भी चीज़ जो उन्हें अच्छी लगती है वो पा लेना चाहते हैं, ठीक है। तो यही सारी बात जो है ना शायर इस नज़्म में ज़ाहिर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि मिर्ज़ा शौक़ लखनवी की हालात ज़िंदगी मुख्तसरन बयान कीजिए, यानी कि मिर्ज़ा शौक़ लखनवी की हालात ज़िंदगी के बारे में शॉर्ट कट में आप लोगों को लिख कर बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि मिर्ज़ा शौक़ लखनवी का रियल नेम तसद्दुक हुसैन ख़ां था। शौक़ सत्रह सौ तिरासी ईस्वी को लखनऊ में पैदा हुए और उनके वालिद यानी कि पिताजी आगा अली ख़ां थे, जो मशहूर तबीब थे, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि डॉक्टर, मेडिकल का उनका दुकान था। मिर्ज़ा शौक़ लखनवी मशहूर मसनवी निगार थे। उनकी मसनवियाँ ज़हर इश्क, बहार इश्क और फ़रेब इश्क हैं। तहसील इल्म के बाद शौक़ ने तबाबत शुरू की और मिर्ज़ा शौक़ का इंतकाल अट्ठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में लखनऊ में हुआ, ठीक है। तो वो एक तिब आप यूँ कह सकते हैं, तिब यानी कि डॉक्टर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नज़्म मनाज़िर कुदरत का मरकज़ी ख़्याल पेश कीजिए, यानी कि नज़्म मनाज़िर कुदरत के ज़रिए क्या बताने की कोशिश की गई है। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि नज़्म मनाज़िर कुदरत का मरकज़ी ख़्याल फ़ितरत की मंज़रकशी है। मतलब यह है कि शायर देहरादून के सफ़र पर जाता है, वहाँ उसने पहाड़ियों की बुलंदियों को देखा, दूर दूर से आए हुए सयाहों को देखा, उसका एहसास दिल उन हसीन मनाजिर को देखकर खामोश ना रहा। शायर के दिल के उन एहसासात ने इन हसीन मनाजिर को शेर के पैराए में ढाल दिया और गर्ज़ के कुदरत के हसीन मनाजिर का बयान इस नज़्म का मरकज़ी ख़्याल है। यानी कि शायर जो है ना वो देहरादून घूमने के लिए गए रहते हैं तो वहाँ की पहाड़ियों को देखते हैं, बुलंद बुलंद बहुत ही ऊंची ऊंची पहाड़ी, और वहाँ के कुदरत को देखते हैं, प्रकृति को देखते हैं और उनसे खामोश नहीं रहा जाता है और वो मतलब वहाँ के मंज़र पर एक नज़्म यानी कि कविता लिख देते हैं जिसका नाम क्या पड़ जाता है, मनाजिर कुदरत, यानी कि सीन ऑफ नेचर, प्रकृति का दृश्य, ठीक है।
तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का V V I subjective question complete कर लिए। आई होप आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आया होगा। अगर किसी भी तरह का कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूं। बाकी जो कुछ भी समझाया गया है समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है देन वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके आप लोग को शेयर करना है। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार कर दें। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।